हेलो फ्रेंड्स, तो रेसिपी शुरू करने से पहले दिखाना चाह रहे हैं पपीता और mutton chusta की recipe किस तरह से बनकर तैयार हुई है। देख सकते हैं सब्जी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है और काफ़ी ज़्यादा मसालेदार है। इसको बनाकर देखिए, खाने में मज़ा आएगा आप लोगों को। हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट तरीके से पपीता और mutton chusta की सब्ज़ी बनाकर दिखाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमने लिया हुआ है एक मीडियम साइज़ का पपीता जिसका वेट लगभग एक किलो के बराबर है और यहाँ पर हमने लिया है 200 ग्राम mutton chusta. तो देख पा रहे हैं चूस्ते को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट करके रख लिया है। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। सब्जी को बनाने से पहले हमें लेना होगा एक कढ़ाई पर दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल जब गर्म हो चुका हो तब इस पर हम कटे हुए पपीते को डालेंगे और इसे आठ से दस मिनट तक चम्मच से चलाते हुए बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। पपीते को फ्राई करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि अगर आप इसे कम फ्राई करेंगे या फ्राई नहीं करेंगे तो इसमें से कच्चेपन का महक आएगा। तो पपीते को आप लोग जो है पका लें, बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई कर लें इसे आठ से दस मिनट तक। और फ्राई करने के बाद पपीते को कढ़ाई में से निकाल करके अलग रखें। अब इस तेल पर हम mutton chusta को फ्राई करने के लिए डालेंगे और mutton chusta को डालकर इसके साथ में थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक, इसे आप mutton chusta के साथ में डाल दें, हल्दी और नमक। और mutton chusta को मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट चम्मच से चलाते हुए इसे भी फ्राई कर लें। तो देख सकते हैं chusta को हमने तीन से चार मिनट तक मीडियम आंच पर फ्राई किया है और अब इसे भी कढ़ाई में से निकाल करके अलग रखेंगे और सब्ज़ी को बनाने के लिए इसके मसालों को तैयार करेंगे। तो मसालों के लिए लेना होगा हमें ग्राइंडर का जार और इस पर डालेंगे दो चम्मच जीरा, एक चम्मच काली मिर्च, चार से पाँच सूखे लाल मिर्च, या इसे आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग या थोड़ा सा कम भी डाल सकते हैं। एक इंच कटे हुए अदरक को डालेंगे और इसके साथ बीस से पच्चीस दाने लहसुन। अब इन मसालों पर थोड़ा-थोड़ा पानी मिला करके मसाला पेस्ट तैयार कर लेना है। अब बहुत ही आसान है इस सब्जी को बनाना। कढ़ाई पर जो बची हुई तेल है इस पर थोड़ा सा तेल को डालकर गरम कर लेंगे और तेल के गरम होने पर एक चुटकी हींग और दो पीस पतले कटे हुए प्याज। प्याज को गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है। प्याज के फ्राई हो जाने पर इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे इसके कलर के लिए, एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक। इन तीनों चीज़ों को बस प्याज के साथ में हमें थोड़ा सा मिक्स कर लेना है।
मिक्स करने के बाद अब इसमें हम पीसे हुए मसाला पेस्ट को डालेंगे और इसके साथ में मिक्स करते हुए मीडियम आंच पर चम्मच से चलाते हुए इसे हम छः से सात मिनट तक बिल्कुल अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। मसालों को फ्राई करके इसके साथ दो पीस पके हुए टमाटर को छोटे टुकड़ों में काट कर डाल देंगे और इसे मसालों के साथ में पकाएंगे। तो तीन चार मिनट में टमाटर बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुके हैं और हमारे मसाले भी तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इसके साथ में फ्राई किए हुए पपीते को डालकर मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। मिक्स करने के बाद अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर हम डेढ़ गिलास पानी इसके साथ अभी डाल रहे हैं और इसे अच्छी तरह से मिक्स करके पाँच मिनट तक पकाएंगे। पाँच मिनट के बाद कवर को ओपन करेंगे और इसके साथ में डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और कटे हुए धनिया के पत्ते। दोनों को सब्जी के साथ में मिक्स कर लेना है और फिर इसके साथ में ऐड करेंगे फ्राई किया हुआ चुस्ता। चुस्ते को भी अच्छी तरह से मिक्स करके इसके कवर को ढकेंगे और इसे पाँच से सात मिनट मीडियम आंच पर पकने के लिए रख देंगे। तो पाँच मिनट सब्जी को पकाने के बाद देख सकते हैं स्वादिष्ट mutton chusta और पपीते की सब्जी बनकर तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।